ये आने वाले समय में ये सबक सिखाएंगे हम लोग बीजेपी को, खास करके मोदी जी को। ये बिल्कुल ही एकदम बर्दाश्त से बाहर है, ये बर्दाश्त से बाहर।
तो इसका असर लग रहा है कि चुनाव में कुछ पड़ेगा?
बिल्कुल ही पड़ेगा, बिल्कुल ही पड़ेगा। हाँ, ये हिंदू मुस्लिम करने से थोड़े ही चलने वाला है। सबसे पहले हम आज देखेंगे ना, आज हैं कल मुस्लिम बनेंगे कि ईसाई बनेंगे, ये कल की बात होगी ना। आज तो पेट भरें पहले, आज गाड़ी में पेट्रोल डालेंगे तब ना कहीं जाएंगे कहीं। कुछ भी कहना जो है ना, ये चूँकि अभी अंधभक्तों की कमी नहीं है ना, अभी यहाँ ट्रॉल करते रहिए ना, जो करना हो करते रहिए, आप फांसी पर लटका दीजिए।
कुछ बोलिएगा तो ट्रोल करने लगेंगे।
हम तो समझते हैं कि अंग्रेज़ के ज़माने में जिस तरीके से लोग बोलने से मना करते थे, इसी डर से कोई नहीं बोलता है। आने दीजिए ना आप election, देखिए फिर क्या होता है। बहुत तकलीफ़ हो रहा है, बहुत ज़रूरत से ज़्यादा तकलीफ़ हो रहा है।
क्या बोलना चाहेंगे आप?
पाँच सौ रुपये का पेट्रोल हम लोग एक बार लेते थे, आज सौ दो सौ, जिसके पास बहुत पैसा है वो पाँच सौ रुपये का पेट्रोल लेता है। इवन अब सौ रुपये का एक लीटर भी पेट्रोल नहीं मिलता है। आप खुद ही अंदाज लगाइए क्या स्थिति है।
लेकिन आपको लगता है कि देश में महंगाई कोई मुद्दा है?
बहुत बड़ी मुद्दा है। अब ये अपने आप को समझना है। अभी आपको बता दिए, अपने पैकेट का तो हम बता दिए, और सभी लोग इसी तरीके से त्रस्त हैं। ना बोलना ही एक, अभी तक तो ये लग रहा था कि सौ रुपया से कम है, सौ रुपया से कम है, आज तो आप देख ही रहे हैं सौ पार हो गया।
हाँ, ये तो बढ़िया हो गया।
अभी लगता है मोदी जी के रिज्म में दो सौ तक भी चला जाए तो देश के विकास के लिए सबसे बड़ी बात होगी, क्योंकि मोदी नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
आप मतलब कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं? क्या बोलना
आने ये आने वाले समय में ये सबक सिखाएंगे हम लोग बीजेपी को, खास करके मोदी जी को। ये बिल्कुल ही एकदम बर्दाश्त से बाहर है, ये बर्दाश्त से बाहर।
तो इसका असर लग रहा है कि चुनाव में कुछ पड़ेगा?
बिल्कुल ही पड़ेगा, बिल्कुल ही पड़ेगा। हाँ, ये हिंदू मुस्लिम करने से थोड़े ही चलने वाला है। सबसे पहले हम आज देखेंगे ना, आज हैं कल मुस्लिम बनेंगे कि ईसाई बनेंगे, ये कल की बात होगी ना। आज तो पेट भरें पहले, आज गाड़ी में पेट्रोल डालेंगे तब ना कहीं जाएंगे कहीं।
लेकिन इस पर तो कहीं चर्चा नहीं होती और ना कोई कुछ। अभी एक व्यक्ति थे वो बोल रहे थे कि ढाई सौ भी हो जाए तो चलेगा।
तो बिल्कुल बिल्कुल सही बोल रहे थे कि ढाई सौ चलना जिसको बहुत ज़रूरी है वो चलेगा ही। अब वो बच्चों का स्कूल से नाम कटा ले तो चले, कपड़ा अपने कम पहने तो चले। कुछ भी कहना जो है ना, ये चूँकि अभी अंधभक्तों की कमी नहीं है ना, अभी यहाँ ट्रॉल करते रहिए ना, जो करना हो करते रहिए, आप फांसी पर लटका दीजिए।
कुछ बोलिएगा तो ट्रोल करने लगेंगे।
हम तो समझते हैं कि अंग्रेज़ के ज़माने में जिस तरीके से लोग बोलने से मना करते थे, इसी डर से कोई नहीं बोलता है। आने दीजिए ना आप election, देखिए फिर क्या होता है।
अच्छा, तो ये लेकिन बीजेपी के लोग बोल रहे हैं कि jharkhand में तो स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो टैक्स कम कर सकती है।
बीजेपी के लोग नहीं, हम तो हम हम तो बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये भी सही है, बिल्कुल सही आपने कहा, कर सकती है और करना चाहिए अगर चाहते हैं, हेमंत जी भी चाहते हैं तो ये कुछ करके दिखाना चाहिए स्टेट को, क्योंकि ये इनके स्टेट की बात है। अपने तो कुछ कर्म करके दिखाइए, अपना पैकेट जो है खर्च कम कीजिए और लोगों को दीजिए, जनता को कुछ तो राहत दीजिए। वो क्या कर रहे हैं उनका तो गुणगान हो ही रहा है, इनको भी जो आपने कहा कि अपना टैक्स कुछ कम कर लीजिए, लेकिन सारे नेता एक ही हैं, समझ लीजिए। देश की दुर्गति नेताओं से है बस, चाहे वो किसी भी दल के हों, बस टोपी पहनाना जानते हैं।
क्या क्या करते हैं आप?
कौन अब ये नहीं बताएंगे आपको मैं।
नहीं, इतना गुस्सा है मन में इसीलिए हमको लगा।
गुस्सा एज ए जनता, एज ए पब्लिक बता रहे हैं और कुछ नहीं।
आमदनी नहीं बढ़ी उस हिसाब से।
किसकी आमदनी बढ़ी बताइए, आप बताइए, आप बताइए, आपका सैलरी बढ़ा?
हाँ, मैं आपके बारे में।
सैलरी बढ़ा आपका?
हाँ, सैलरी तो बढ़ी।
बढ़ी आपकी?
इतने साल के
नहीं नहीं, जो मैं पूछ रहा हूँ उसका जवाब दीजिए। विगत चार वर्षों में या दो वर्षों में आपकी सैलरी बढ़ी?
दो वर्षों में नहीं बढ़ी।
मेरी तो नहीं बढ़ी, अब आपकी बढ़ी होगी तो आप बताएंगे।
नहीं बढ़ी।
हाँ, नहीं बढ़ी। और महंगाई क्या हो गया? हम्म? गैस का स्थिति देख रहे हैं, अभी सुन रहे हैं बिजली के दाम। क्या कीजिएगा ये बताइए? सबसे पहले घर में जाइएगा तो कुछ भोजन का व्यवस्था करना होगा ना? नहीं करना होगा।
तो ये सरकार को क्यों नहीं ये सब बात समझ में आ रही है?
सरकार अपने आप में मस्त है भाई, क्या मतलब है, हैं? क्या मतलब है बोलिए? एक आदमी थोड़ा सा भी अगर ध्यान दे तो ये स्थिति होती।
कई लोग
कोई बोलने के लिए तैयार है बताइए आप? कोई पार्लियामेंट का मेंबर किसी भी दल का है, कोई कुछ बोलने के लिए तैयार है? स्कूल बंद, फीस दीजिए। अभी ये हमारे बगल में बैठे हैं, अभी बच्चों का एडमिशन कर रहे हैं, ये भी नौकरी करते हैं और क्लास थ्री क्लास फोर के एम्प्लॉई हैं, एक लाख रुपया लगा एडमिशन में। सरकार को थोड़ा भी शर्म लगता है?
एक लाख से अबव लगा।
हैं? थोड़ा भी शर्म नहीं लगता है?
क्या वो एक लाख सरकारी स्कूल में लगा?
नहीं, बिल्कुल नहीं। तो आप सर, सरकारी संस्था तो बंद कर दिए आप।
आप लोग सरकारी स्कूल में
आप हम लोग तो पढ़े हैं ये नीचे वाले स्कूल से, बोरा में, और हम लोग एक जगह पर पहुंच गए हैं बोरा से, और जहाँ ये पढ़ते हैं इतना फीस दे रहे हैं।
बोरा में। तो आपको क्या लगता है कि ये सरकारी व्यवस्था खराब किया गया ताकि प्राइवेट
सरकारी व्यवस्था खराब कर दीजिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और उनको दे दिया जाए। आने वाले आने वाले दिनों में दो चार लोगों को छोड़ करके सब लोग वही करेंगे और कोई कुछ नहीं।
जैसे एयरपोर्ट वगैरह दिया जा और किसी के पास पैसा नहीं रहेगा। अभी तो अभी भी तो ज़्यादातर पैसा उन्हीं लोगों के पास है।
कैसा आप देख लीजिए ना भाई, अभी तो आपने देखा कोरोना काल में सबसे ज़्यादा आमदनी किन बंधुओं की हुई, किन की हुई आमदनी?
अडानी,
और आगे बढ़िए,
मुकेश अंबानी,
तीन चार लोगों को छोड़ के बताइए किसी को आप। हुआ? अभी तो हमारे व्हाट्सएप पर सिर्फ यही आता है, उन्नीस दो हज़ार तीस में मुस्लिम प्रधानमंत्री। अभी तीस तीस तक हम रहेंगे नहीं रहेंगे।
इसीलिए सतर्क हो जाए।
अब प्रधानमंत्री का चिंता करें कि मोदी जी रहेंगे कि उनके बच्चे रहेंगे कि अरुणा ईरानी रहेंगी। आज न देखेंगे हम।
स्मृति ईरानी ना।
अरे अरुणा ईरानी हो, स्मृति ईरानी हो, सब बहाने ही हैं ना भाई। क्या कीजिएगा, हैं? कौन सा चैनल आप लोगों का पर्सनल चैनल है ये? The follow Followup. अच्छा अच्छा, किसका है ये? अच्छा चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.